दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Yogesh E-learning YouTube channel पर। कवर करेंगे कई बड़ी महत्वपूर्ण खबरों को जो कि संबंधित होगी यूपी टीजीटी और पीजीटी की भर्तियों से। इसके अलावा आज एक बैठक को लेकर के साथ ही एलटी और जीआईसी प्रवक्ता के नए नोटिफिकेशन की बात करने वाले हैं। साथ ही KVS का जो अभी एग्जाम चल रहा है इस पर भी आपको बड़े लेवल पर जो अनियमितता है, धांधली है, ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है, तो इस पर भी नज़र डालने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं BIHAR D.EL.ED ENTRANCE EXAM 2023 के लिए बेस्ट बुक के बारे में जो कि चक्षु प्रकाशन की है। ये बुक 18 जनवरी 2023 को जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था उसी के अकॉर्डिंग न्यू पैटर्न के हिसाब से डिजाइन की गई है, जिसमें आपको पूरा सिलेबस, साथ ही दो साल्व पेपर और 3000 से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आंसर की साथ ही डिटेल सॉल्यूशन के साथ देखने को मिलेंगे। और इसीलिए ये बुक अपने आप में सबसे अलग और बेस्ट होने वाली है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और ये बुक आपको ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही प्रकार से मिल जाएगी। ऑनलाइन परचेज करने के लिए लिंक आपको वीडियो के DESCRIPTION बॉक्स में मिल जाएगा। और इसके साथ BIHAR D.EL.ED ENTRANCE EXAM का इनके प्रैक्टिस सेट भी आता है, जिसे पढ़ करके आप अपनी तैयारी और इंप्रूव कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यूपी टीजीटी और पीजीटी की भर्तियों को लेकर के। देखिए इस समय यूपी में जितने भी गवर्नमेंट स्कूल हैं, चाहे वो प्राथमिक वाले हो, राजकीय वाले हो या फिर अर्ध सरकारी यानी कि अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय हो, टीजीटी पीजीटी वाले, सभी की हालत काफ़ी ज़्यादा बदतर है। और सबसे बड़ा कारण यही है कि पहले तो इन विद्यालयों में शिक्षकों की भर्तियाँ होती नहीं है, और अगर शिक्षकों की भर्तियां भी होती हैं तो 10% 20% ही पदों पर। और यही सबसे बड़ी जो है वजह भी है कि अगर किसी विद्यालय में 10 शिक्षकों की आवश्यकता है तो मात्र 2-3 शिक्षक ही उसमें कार्यरत है और किसी तरीके से काम चल रहा है। यहाँ तक कि कुछ राजकीय विद्यालय भी ऐसे हैं जहां पर English का टीचर ही Hindi, Sanskrit और काम चलाऊ गणित भी पढ़ा रहा है, क्योंकि सालों से LT GRADE की भी भर्ती हो नहीं रही है। और टीजीटी पीजीटी की भी अगर भर्ती होती है तो उसमें क्या होता है कि अगर मान लीजिए पद खाली है 30,000 तो भर्ती होगी 3,000 पदों पर, 4,000 पदों पर। और अब चूंकि जो ये अशासकीय विद्यालय होते हैं इन्हें चलाते तो प्रबंधक ही हैं, लेकिन संसाधनों की जो पूर्ति है, भर्तियां हो गई, ये सारी चीज़ें सरकार ही करवाती है। लेकिन अगर इनमें सरकार भर्तियां ही नहीं करवाएगी तो बच्चे एडमिशन नहीं लेंगे और फिर विद्यालय जो है ये प्रबंधकों का यहाँ से टूट जाएगा। तो इसीलिए प्रबंधकों ने आज यहाँ पर जो है क्या किया है कि जितने भी टीजीटी और पीजीटी विद्यालयों के प्रबंधक है, आज इनकी एक बैठक हुई है कि सरकार जो है इन विद्यालयों में भर्तियां करवाए समय से, और जितने भी यहां पर संसाधनों की आवश्यकता होती है एक विद्यालय को सुचारू रूप से चलने के लिए, इन सभी संसाधनों की पूर्ति करवाए। तो इसी को लेकर के अब जल्द जो है जितने भी यहाँ से मैनेजर हैं ये सभी सीएम से भी मिलने वाले हैं, तो जो भी जानकारी आएगी इस क्रम में वो आपको दे दी जाएगी। इसके बाद अगर हम बात करें LT GRADE की भर्ती को लेकर के, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि बजट में 5 साल पुरानी भर्तियों का तो जिक्र है, लेकिन जो नई भर्तियां हैं जिनके अधियाचन ऑलरेडी यूपीपीएससी को मिल चुके हैं, इन भर्तियों का कहीं पर भी नामो निशान नहीं है। ये बात हो रही है LT GRADE साथ ही जीआईसी लेक्चरर के नए नोटिफिकेशन को लेकर के। और यहाँ पर यह भी बताया गया है कि चौवन पदों का जो अधियाचन है ये पड़ा हुआ है यूपीपीएससी में, लेकिन भर्तियां वही हिसाब है कि अधियाचन भी पड़ा हुआ है लेकिन फिर भी विज्ञापन आ नहीं रहा है और ऊपर से इसके जो पद हैं ये भी घटते चले जा रहे हैं। देखिए इसके पहले मैं अगर आपको एक डाटा बताऊं तो दिसंबर 2020 में जो है एलटी के ही नए विज्ञापन को लेकर के इक्यासी पदों का जो यहाँ पर अधियाचन था ये यूपीपीएससी पहुंचा हुआ था और लगभग तीन साल हो गए हैं, भर्ती भी नहीं आई, लेकिन फिर भी यहाँ से जब आप देखेंगे पद तो ये सिर्फ पाँच हज़ार यानी कि चौवन सौ अठारह ही बचे हुए हैं, जबकि पहले ये थे साढ़े आठ हज़ार। और ऊपर से देखिए इतने भी पद हैं तो इन पदों पर भी भर्तियां नहीं आ रही है। और इसके पहले जब यहाँ से नए आयोग को लेकर के सरकार ने जानकारी दी थी तो उसमें ये कहा था कि LTGIC की भी भर्तियां होंगी, तो इसीलिए अब इसके विज्ञापन को लेकर के हो या फिर टीजीटी पीजीटी की भर्ती को आगे बढ़ाने को लेकर के हो, ये सारी चीज़ें तभी स्पष्ट होंगी जब यहाँ से क्लैरिफिकेशन मिलेगा नए आयोग को लेकर के। इस सत्र में जब इसका जो प्रस्ताव है ये पेश होता है और उसके बाद जब इस पर जो है मोहर लगती है, जब इसको लेकर के डिटेल गाइडलाइन जारी होगी, इसके बाद ही यहाँ से सारी चीज़ें स्पष्ट होंगी। और अभी आप सभी जानते हैं कि जो ये बजट है ये पूरे मार्च लगभग चलने वाला है, तो इसके क्रम में जो जानकारी आएगी वो आपको दे दी जाएगी। इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ से केंद्रीय विद्यालय की भर्ती को लेकर के, आप सभी जानते हैं कि इस समय KVS PRT का यहाँ पर एग्जाम चल रहा है, तो इसमें भी आपको बड़े लेवल पर जो यहाँ पर धांधली है ये देखने को मिलेगी। प्रयागराज, पलवल, वाराणसी, हर जगह आपको यहाँ से जो यहाँ पर जो है गुर्गे हैं इनके ये देखने को मिल जाएंगे। और यही देखिए लगभग हर एक भर्ती में अब यहाँ से कॉमन सा हो गया है कि 10 लाख 15 लाख दो और यहाँ से सीधे आप एग्जाम को पास करो। तो इस पर आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल आज का वीडियो यहीं तक, बहुत बहुत धन्यवाद।